दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करेंगे मिर्ची के पौधे के बारे में। मिर्ची के पौधे में इस्तेमाल करने के लिए दो तीन बहुत ही बेहतरीन खाद के बारे में भी बताऊँगी, जिससे आप मिर्च के पौधे से ज़्यादा पैदावार ले सकते हैं, यानी पौधों में फूलों, कलियों और फलों की संख्या बढ़ेगी। साथ ही साथ मिर्च के पौधे की देखभाल कैसे करनी है, उससे रिलेटेड बहुत सारे केयर टिप्स, यानी मिर्च में लगने वाली बीमारियाँ कौन-कौन सी है, उसके लिए आपको क्या-क्या उपाय करने चाहिए, अगर मिर्च में फूल झड़ने की प्रॉब्लम आ रही है तो उसके क्या-क्या कारण हैं, इन सभी के बारे में पूरी डिटेल जानकारी शेयर करूँगी। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं, मैं अपने garden में जो है मिर्चियों की बहुत सारी वैरायटीज़ यानी कई किस्में लगाती हूँ और जितनी भी मिर्चियों के पौधे यानी किस्में मैंने लगाई हुई हैं, सभी में आप देख सकते हो बहुत ही अच्छी तरीके से फ्रूटिंग हो रही है, यानी सभी पौधे में ढेर सारी मिर्चियाँ लगी हुई हैं और पौधों की जो ग्रोथ है वो भी बहुत अच्छी चल रही है। दोस्तों, mirchikapoudha एक ऐसा पौधा है जिसको आप अपने kitchengardening में साल भर कभी भी किसी भी टाइम लगाकर ग्रो कर सकते हैं। आमतौर पे जब किसान इसको ग्रो करते हैं तो वो साल में इसकी तीन बार खेती करते हैं। बाकी आप kitchengardening के लिए अगर ग्रो कर रहे हैं तो आप साल में कभी भी किसी महीने भी इनके पौधे तैयार कर आप इनको लगा के ग्रो कर सकते हैं। बस आपको इस बात का ध्यान रखना है कि mirchikapoudha एक ऐसा पौधा है जिसमें बहुत ही ज़्यादा बीमारियों का अटैक होता है, इसलिए ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है कि आप शुरुआत से ही, मतलब स्टार्टिंग से जब आप इसके पौधे तैयार करते हैं तभी से ही आपको इसकी सही से देखभाल करनी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होती है। पौधे तैयार करने के लिए हमेशा बीज की क्वालिटी अच्छी लिया करें, जिससे आगे जाके पौधों में बीमारियां भी कम लगेंगी और, और तो और जो है पैदावार भी ज़्यादा मिलेगी। और मिर्ची ग्रो करते वक्त हमेशा जो है गमले या ग्रो बैग की साइज़ सही रखें। जैसे mirchika plant अगर आप एक बार लगाते हो तो अगर आप उसकी अच्छी केयर करते हो तो mirchikapoudha आपका सालों साल आपके kitchengardening में बना रहेगा और आपको अच्छी पैदावार उससे मिलते रहेगी। लेकिन जब आप स्टार्टिंग में लगाते हो तो साल डेढ़ साल के लिए तो इसको आप 10 से 12 इंच के गमले में लगाकर ग्रो करें। उसके बाद अगर आप पौधे को रखते हैं तो आप कोशिश करें कि उसको उससे बड़े गमले में शिफ्ट कर दें, क्योंकि उसमें फिर जड़ों का विकास छोटे गमले में बहुत ज़्यादा हो जाता है और बाद में फिर जड़ों का विकास या पौधे ग्रो होने के लिए उसमें जगह नहीं बचती, तो उसको बड़े गमले में शिफ्ट करना ज़रूरी हो जाता है। नहीं तो पौधे में पोषक तत्व की कमी होने लगती है, जिससे फूल झड़ने या फल झड़ने की या फल कम आने की समस्या देखने को मिलेगी।
मिर्ची के पौधे में ऐसे तो कई सारी समस्या और बीमारियाँ आती हैं, जिसमें से एक सबसे कॉमन समस्या है मिर्ची के पौधे में फूल झड़ने की। मिर्ची के पौधे में फूल झड़ने के ऐसे तो कई सारे कारण होते हैं, जैसे अगर आप गर्मियों में mirchikapoudha लगाते हो तो हाई टेम्परेचर यानी ज़्यादा टेम्परेचर की वजह से भी मिर्ची के फूल जो हैं वो झड़ते हैं। ऐसे मिर्ची तो एक सन लविंग plant होता है, यानी इसको जितनी ज़्यादा धूप मिलती है उतने अच्छे तरीके से पौधा ग्रो करता है। लेकिन एक बार जब टेम्परेचर 40-42 के ऊपर चला जाता है, 42, 42 डिग्री सेल्सियस से ऊपर चला जाता है, उसके बाद क्या होता है कि इसके जो फूल होते हैं उसमें जो पॉलन यानी पराग होता है वो सूखने लगता है, यानी ड्राई होने लगता है, जिसकी वजह से पॉलिनेशन की कमी की वजह से फूल जो हैं वो फल बनने से पहले ही सूख के झड़ जाते हैं। तो इसके लिए जब भी आपके एरिया का टेम्परेचर गर्मियों में 40-42 से ऊपर चला जाए तो आप इसको थोड़ा शेड प्रोवाइड करें, यानी या तो आप ग्रीन नेट वगैरह लगा दें, शेड नेट वगैरह, या फिर आप plant को गमले अगर ग्रो बैग में लगा हुआ है plant तो उसको ऐसी जगह शिफ्ट कर दें जहां बस इसको मॉर्निंग की धूप मिल सके। जो आफ्टरनून वाली धूप 12 से 2-3 बजे तक वाली जो धूप होती है उससे आप plant को बचा लेंगे तो गर्मियों में भी जो है 40-42 के ऊपर भी टेम्परेचर जाएगा तो भी जो है इसके फूल नहीं झड़ेंगे। बाकी इस बात का ध्यान रखें कि मिर्ची के पौधे को न कम पानी पसंद है न ज़्यादा पानी पसंद है, यानी अगर आप कम पानी देते हैं या ओवर वाटरिंग करते हैं, दोनों ही केसेस में मिर्ची के plant में बहुत सारे प्रॉब्लम्स आते हैं। इसलिए हमेशा आपको ऑप्टिमम वाटरिंग यानी जितनी ज़रूरत है उसके हिसाब से आप पानी दें। हल्की मिट्टी में हमेशा नमी बनाए रखें। जैसे कम पानी देने की वजह से भी फूल जो है वो ड्राई होने लगते हैं और वो झड़ जाते हैं फल बनने से पहले। ज़्यादा पानी देने की वजह से क्या होता है, मतलब बहुत ज़्यादा ओवर वाटरिंग करेंगे तो क्या होगा कि plant जो है वो फूलों को खुद से झाड़ देगा ताकि वो, वो जो पानी है उसको यूटिलाइज कर सके पौधे की ग्रोथ के लिए। तो हमेशा हल्की नमी बनाए रखें। जब ऊपर की मिट्टी हल्की सूखी दिखाई दे तभी आप पानी दें। बहुत ज़्यादा मिट्टी को सूखने नहीं देना है, हल्की ही ऊपर से मिट्टी सुखाई दे तो आपको पानी दे देना है। कम या ज़्यादा पानी देने से न केवल फूल झड़ने की प्रॉब्लम आती है, बल्कि मिर्ची के पौधे में जो है वो पत्ते मुड़ने की समस्या यानी जो मरोडिया रोग या लीफ कर्ल की जो प्रॉब्लम आती है वो कम पानी या ज़्यादा पानी देने की वजह से भी आती है। ऐसे तो लीफ कर्ल होने के और भी कई सारे कारण होते हैं जिसके बारे में आगे मैं वीडियो में बात करूंगी, लेकिन इसका एक कारण जैसे मैंने बोला कम या ज़्यादा पानी देना भी होता है।
इससे बचने के लिए सबसे बेस्ट सॉल्यूशन जो है, वो ये है कि जब आप मिर्ची लगाने के लिए उसकी मिट्टी तैयार करते हैं, उसको एकदम हल्की और वेल ड्रेन्ड बनाएँ, यानी एकदम हल्की और भुरभुरी मिट्टी हो, जिससे जड़ों, मिर्ची के जड़ों के पास जो है वो पानी ज़्यादा देर रुके नहीं और आसानी से ड्रेन होके निकल जाए। मतलब जब भी आप पानी देंगे, जितनी ज़रूरत होगी मिट्टी उसको सोख लेगा, बाकी जो भी एक्स्ट्रा पानी होगा वो आसानी से गमले से बाहर निकल जाएगा। तो मिट्टी का जो कॉम्पोजिशन रखते हैं मिर्ची के लिए, वो आप 50 परसेंट नॉर्मल garden सॉइल ले लें, 30 परसेंट आप उसमें जो है कॉम्पोस्ट खाद मिला लें और बाकी 20 परसेंट आप रेत रेत की मात्रा मिला लें, जो रिवर सैंड होता है ना, उसको आप मिला लें। कोकोपिट मिर्ची में यूज़ नहीं करें, ज़्यादा बेहतर होगा कोकोपिट की जगह रेत यानी सैंड का इस्तेमाल करें। और स्टार्टिंग में जो कॉम्पोस्ट खाद थर्टी परसेंट मिलाते हैं, वो तो पौधे की बेटर ग्रोथ के लिए ज़रूरी होता है, लेकिन उसके बाद भी आपको बीच बीच में जो है मतलब पौधे लगाने के 10-15 दिन बाद से आपको अच्छे से जो है मिर्ची को सही से फर्टिलाइज करते रहना होगा, तभी आप उससे जो है ज़्यादा मात्रा में फ्लावरिंग और फ्रूटिंग ले पाएँगे। तो हर 10 से 15 दिन में मिट्टी की जो है गुड़ाई कर लें, या जहाँ पे भी आपने पौधे लगाए हैं, गमले, ग्रो बैग, ज़मीन, क्यारी, अच्छे से आप चारों तरफ मिट्टी की गुड़ाई कर लें। और जब भी मिट्टी की गुड़ाई करते हैं तो हमेशा एक दो इंच दूर जो मेन जड़ है उससे दूर में गुड़ाई करें। और उसके बाद खाद के तौर पे सबसे पहले आप हर 10 से 15 दिन में जो vermicompost खाद होता है उसका ज़रूर इस्तेमाल करें। ज़्यादा नहीं, एक से दो मुट्ठी पर plant आपको यूज़ करना है। इसके जो ऑर्गेनिक कॉम्पोजिशन है, यानी इसमें कई सारे तरह के न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो कि आपके पौधे की ग्रोथ के लिए बहुत ही ज़रूरी और अच्छे होते हैं। खासकर जब शुरुआती दिनों में, यानी जब आप छोटे पौधे लगाते हो, उस टाइम पे उसकी अच्छी ग्रोथ के लिए आप रेगुलर बेसिस पे जो है vermicompost खाद का ज़रूर इस्तेमाल करें। vermicompost नहीं है तो इसकी जगह पे आप gobarkikhaad का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दोनों ही खाद में जो है नाइट्रोजन की मात्रा अच्छी खासी होती है, जिससे पौधे की जो है शुरुआती दिनों में ग्रोथ बहुत ही अच्छी होगी। आगे जाके अगर स्टार्टिंग में पौधे की ग्रोथ अच्छी हुई तो आगे जाके आप उससे ज़्यादा मात्रा में फल और फूल भी ले पाएंगे। साथ ही साथ स्टार्टिंग में जब मिर्ची के पौधे आप लगाते हो तो उसी टाइम जो है बीमारियों का अटैक या कीड़े मकोड़ों का अटैक सबसे ज़्यादा होता है। खासकर थ्रिप्स माइट्स जैसे जो कीड़े होते हैं उनके अटैक से जो है मिर्ची के पौधे में लीफ कर्ल यानी पत्ते मुड़ने की समस्या आने लगती है।
ऐसे जो थ्रिप्स माइट्स जैसे कीड़े होते हैं, उन, वो मिर्ची के पौधे पे कभी भी अटैक कर सकते हैं, लेकिन इनका अटैक जो है सबसे ज़्यादा mirchikapoudha जब आप लगाते हो या पौधा ट्रांसप्लांट करते हो, उसके कुछ दिन बाद बहुत ही ज़्यादा देखने को मिलता है। उससे बचने के लिए आप स्टार्टिंग से ही हर वीक या हर 10 से 15 दिन में जो नीम ऑयल है उसका स्प्रे ज़रूर करें। और जब भी नीम ऑयल का स्प्रे करते हैं तो पत्तों के आगे साइड भी स्प्रे करें, साथ ही साथ पत्तों के पीछे साइड भी स्प्रे करें। साथ ही साथ मिर्ची के पौधे से ज़्यादा पैदावार पाने के लिए, यानी उसके उसके plant से ज़्यादा मात्रा में फल और फूल लेने के लिए आपको हर 10 से 15 दिन में मिर्ची के पौधे में किसी न किसी माइक्रोन्यूट्रिएंट fertilizer यानी सूक्ष्म पोषक तत्व से भरे खाद का इस्तेमाल ज़रूर करना चाहिए। माइक्रोन्यूट्रिएंट fertilizer के लिए आप जो है seaweedextract fertilizer का इस्तेमाल कर सकते हैं। seaweedextract fertilizer कई सारे तरह के सूक्ष्म पोषक तत्वों से भरपूर होता है, साथ ही एक बहुत अच्छा फ्लावर बूस्टिंग fertilizer भी होता है, यानी इससे फूलों और कलियों की संख्या ज़्यादा आती है। ये आपको इस तरह से लिक्विड फॉर्म में बहुत ही आसानी से अमेज़ॉन वगैरह पे मिल जाएगा। लिक्विड फॉर्म में आप इसका स्प्रे ले सकते हैं। तो लिक्विड यानी तरल फॉर्म में इसको यूज़ करने के लिए जो आपको इसका रेशियो लेना है वो एक लीटर पानी में दो से पाँच एम एल लेना है। यहाँ पे मैं दो लीटर पानी का यूज़ कर रही हूँ, तो लगभग मैं दस M L seaweedextract fertilizer को इस्तेमाल कर रही हूँ। इसका स्प्रे यानी seaweedextract fertilizer को आप plant के किसी भी स्टेज पे इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन सबसे बेस्ट रिजल्ट इसका लेना चाहते हैं तो जब plant फ्लावरिंग स्टेज पे पहुंचता है, यानी जब उसमें फूल और कलियां आने का समय हो जाता है, उस टाइम पे अगर आप इसको रेगुलर यूज़ करेंगे तो उससे जो है फूलों और कलियों की संख्या पौधे में बहुत ही ज़्यादा बढ़ेगी। रेगुलर यूज़ करना है और हर पंद्रह दिन में जैसे एक बार ज़रूर इसको रिपीट करें, तभी जो है इससे अच्छा और बेहतर रिजल्ट जो है आप plant में देख पाएंगे। एक तो आप इसका स्प्रे ले सकते हैं या फिर आप इसको डायरेक्टली जैसे एक लीटर पानी में लगभग दस एम एल जो है seaweedextract को घोलकर आप उसको डायरेक्टली मिट्टी में जो है यानी पौधों की जड़ों में डाल सकते हैं। उसको भी आपको पंद्रह दिन में एक बार जो है वो रिपीट करना है।
साथ ही साथ मिर्ची के plant से लगातार और ज़्यादा पैदावार पाने के लिए आप जो मिर्ची के plant में मिर्चियाँ लग जाती हैं, एक बार जब वो मैच्योर हो जाएँ तो आप उनकी हार्वेस्टिंग करते रहा करें। ज़्यादा दिन मिर्चियों को आपको पेड़ पे नहीं छोड़ना है, यानी पौधे पे नहीं छोड़ना है, नहीं तो इससे जो है आगे जाकर जो है फ्लावरिंग फ्रूटिंग कम हो जाएगी। हार्वेस्टिंग करते रहेंगे तो नए नए फूल और फल इसमें आते रहेंगे पौधे में। जैसे आप देखो, मैं बहुत दिन से घर पे नहीं थी, जिसकी वजह से जो है आप देखो बहुत सारे मिर्चियों के पौधे में ढेर सारी मिर्चियाँ जो है वो इस तरह से लाल होकर पक गई हैं, जो कि अच्छा साइन नहीं है। इतने दिन तक पौधे में मिर्चियों को नहीं रहने देना चाहिए। हार्वेस्टिंग करते रहने से ज़्यादा और नई नई मिर्चियाँ लगते रहती हैं। ज़्यादा दिन तक पेड़ में अगर मिर्चियाँ लगी रहेंगी तो पौधा क्या करता है, पुराने मिर्चियों को ही पकाने और सुखाने में अपनी एनर्जी को वेस्ट कर देता है, ना कि नए फूल और कलियों को खिलाने में लगाएगा वो अपनी एनर्जी। और अगर आपको मिर्ची की अच्छी क्वालिटी के बीज चाहिए तो मैं जहाँ से बीज लेती हूँ उसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, यानी ऑनलाइन आपको gardening सेंटर से मिल जाएंगे बीज। और अभी मिर्चियों के बीज लगाकर पौधे तैयार करने का बिल्कुल सही समय है, आप चाहें तो अभी पौधे तैयार कर सकते हैं। और मिर्चियों की नर्सरी यानी पौधे तैयार करने की कंप्लीट वीडियो चाहिए तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, उस पर भी मैं अलग से एक सेपरेट वीडियो शेयर करूंगी। और आज की ये वीडियो अच्छी लगी और जानकारी पसंद आई तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करें। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। अंत में बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के लिए।